हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज के Video में हम बात करने वाले हैं ड्राइवर इंजन स्टिक के जनरल नॉलेज के क्वेश्चन आएंगे, उसका पार्ट फर्स्ट Objective Question किए जाएंगे। दोस्तों एग्जाम में पंद्रह या दस क्वेश्चन आने की संभावना है। दोस्तों पूरी जनरल नॉलेज तो पढ़ नहीं सकते हैं, अब एग्जाम नज़दीक है, इसलिए जो इम्पोर्टेंट Objective Question होंगे वो जनरल नॉलेज के किए जाएंगे। आज की Video में हम शुरू करते हैं। पहला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें केवल दो तत्व उपस्थित होते हैं? पहला ऑप्शन है कॉफी, दूसरा ऑप्शन है चाय, तीसरा ऑप्शन है शक्कर, तीसरा ऑप्शन है जल दोस्तों, और चौथा ऑप्शन है शक्कर। तो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन तीन आंसर सही है दोस्तों। जल है वो दो तत्व में उपस्थित होता है। अगला प्रश्न है हमारा, वायु है एक। पहला ऑप्शन है यौगिक, दूसरा ऑप्शन है मिश्रण, तीसरा ऑप्शन है तत्व, चौथा ऑप्शन है धातु। तो दोस्तों वायु एक है वो मिश्रण होता है। अगला प्रश्न है हमारा, सौर मंडल का सर्वाधिक चमकीला ग्रह है। पहला ऑप्शन है बुध, दूसरा ऑप्शन है शुक्र, तीसरा ऑप्शन है नेपच्यून, चौथा ऑप्शन है बृहस्पति। तो सौर मंडल का सर्वाधिक चमकीला ग्रह होता है वो शुक्र होता है दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा, सौर मंडल के कौन से ग्रह की विशेषता है कि वह पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करता है? इसका पहला ऑप्शन है शुक्र, दूसरा ऑप्शन है बुध, तीसरा ऑप्शन है शनि, चौथा ऑप्शन है मंगल। इसका सही आंसर है वो ऑप्शन ए है, शुक्र है वो सौर मंडल के पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करता है। अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय संविधान का निर्माण किसने किया? पहला ऑप्शन है ब्रिटिश पार्लियामेंट ने, दूसरा ऑप्शन है कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली ने, तीसरा ऑप्शन है भारतीय संसद ने, चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ छियालीस में बनी अंतरिम सरकार ने। तो इसका सही आंसर है वो है कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली है, उसने भारत का संविधान का निर्माण किया था। अगला प्रश्न है हमारा, कांग्रेस ने संविधान निर्माण हेतु संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम 1936 में किस वार्षिक अधिवेशन में रखी थी? तो पहला ऑप्शन है फैजपुर अधिवेशन में, दूसरा ऑप्शन है कलकत्ता अधिवेशन में, तीसरा ऑप्शन है लाहौर अधिवेशन में, चौथा ऑप्शन है नागपुर अधिवेशन में। इसका सही आंसर है वो है फैजपुर अधिवेशन में कांग्रेस ने संविधान के निर्माण की बात रखी थी दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा, अकबर के दीन ए इलाही को स्वीकार करने वाला एकमात्र हिंदू था। पहला ऑप्शन है बीरबल, दूसरा ऑप्शन है मानसिंह, तीसरा ऑप्शन है टोडरमल, चौथा ऑप्शन है जय सिंह। इसका सही आंसर है वो है बीरबल। अकबर के दीन ए इलाही को स्वीकार करने वाला पहला हिंदू बीरबल था। दूसरा अगला प्रश्न है हमारा, अकबर की धार्मिक नीति का मूल उद्देश्य क्या था? पहला ऑप्शन है सार्वभौमिक सहिष्णुता, दूसरा ऑप्शन है हिंसा, तीसरा ऑप्शन है असहिष्णुता, चौथा ऑप्शन है इस्लाम प्रचार। इसका सही आंसर है वो है सार्वभौमिक सहिष्णुता अकबर की धार्मिक नीति का मूल उद्देश्य था। अगला प्रश्न है हमारा, दिल्ली के किस शासक ने घोषणा की थी कि राजा का कोई सगा संबंधी नहीं होता है? पहला ऑप्शन है मोहम्मद बिन तुगलक ने, दूसरा ऑप्शन है बहलोल लोदी ने, तीसरा ऑप्शन है इब्राहिम लोदी ने, चौथा ऑप्शन है सिकंदर लोदी ने। इसका सही आंसर है ऑप्शन तीन, इब्राहिम लोदी ने कहा था कि किसी का सगा नहीं होता है। अगला प्रश्न है हमारा, लोदी स्थापत्य का सर्वश्रेष्ठ नमूना है। पहला ऑप्शन है एक लखा मस्जिद, दूसरा ऑप्शन है अदीना मस्जिद, तीसरा ऑप्शन है मोट की मस्जिद, चौथा ऑप्शन है उपरोक्त कोई नहीं। इसका सही आंसर है वो है मोट की मस्जिद। अगला प्रश्न है हमारा, वर्धन वंश का संस्थापक कौन था? पहला ऑप्शन है नरवर्धन, दूसरा ऑप्शन है प्रभाकर वर्धन, तीसरा ऑप्शन है पुष्पभूति, चौथा ऑप्शन है आदित्यवर्धन। इसका सही आंसर है वो है पुष्पभूति है, वो वर्धन वंश का संस्थापक था दोस्तों। ऑप्शन तीन हमारा सही आंसर है। अगला प्रश्न है, बाण ने हर्षचरित में किस शासक के लिए कहा कि वह हूण रूपी हिरण के लिए शेर के समान था? पहला ऑप्शन है हर्षवर्धन, दूसरा ऑप्शन है शशांक, तीसरा ऑप्शन है प्रभाकर वर्धन, चौथा ऑप्शन है राज्यवर्धन। इसका सही आंसर है ऑप्शन तीन, प्रभाकर वर्धन है, उसे कहा गया है हिरण रूपी शेर के समान। अगला प्रश्न है हमारा, अलंकृत काव्य शैली का जन्मदाता माना जाता है। पहला ऑप्शन है भट्टी, दूसरा ऑप्शन है भारवी, तीसरा ऑप्शन है भास, चौथा ऑप्शन है विशाखादत्त। इसका सही आंसर है भारवी। सही आंसर है भारवी। अलंकृत काव्य शैली का जन्मदाता भारवी था। अगला प्रश्न है हमारा, लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह संबंध स्थापित किया? पहला ऑप्शन है श्रीगुप्त ने, दूसरा ऑप्शन है समुद्रगुप्त ने, तीसरा ऑप्शन है चंद्रगुप्त प्रथम ने, चौथा ऑप्शन है चंद्रगुप्त द्वितीय ने। इसका सही आंसर है चंद्रगुप्त प्रथम ने लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह संबंध किया था। अगला प्रश्न है हमारा, इंडिका नामक पुस्तक किस लेखक द्वारा लिखी गई है? पहला ऑप्शन है विशाखादत्त, दूसरा ऑप्शन है मेगास्थनीज, तीसरा ऑप्शन है स्ट्रेबो, चौथा ऑप्शन है चाणक्य। इसका सही आंसर है दोस्तों स्ट्रेबो द्वारा लिखी गई है इंडिका पुस्तक। अगला प्रश्न है, किस ग्रंथ से हमें पाटलिपुत्र के नगरीय प्रशासन का वर्णन मिलता है? पहला ऑप्शन है अर्थशास्त्र, दूसरा ऑप्शन है इंडिका, तीसरा ऑप्शन है मुद्रा राक्षस, चौथा ऑप्शन है दीप वंश में महावंश। इसका सही आंसर है इंडिका में पाटलिपुत्र की नगरीय प्रशासन का वर्णन मिलता है। ऑप्शन दो हमारा सही आंसर है। अगला प्रश्न है हमारा, बौद्ध धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम था। पहला ऑप्शन है राहुल, दूसरा ऑप्शन है सिद्धार्थ, तीसरा ऑप्शन है देवदत्त, चौथा ऑप्शन है सुदोधन। इसका सही आंसर है वो है सिद्धार्थ। अगला प्रश्न है हमारा, वैशाख पूर्णिमा के दिन महात्मा बुद्ध से संबंधित घटित घटना है। पहला है जन्म, दूसरा है ज्ञान की प्राप्ति, तीसरा है मृत्यु, चौथा है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों महात्मा बुद्ध के वैशाख पूर्णिमा के दिन उपरोक्त सभी हमारा सही आंसर है। जन्म भी हुआ था, मृत्यु भी हुई थी और ज्ञान की प्राप्ति भी, भी वैशाख पूर्णिमा के दिन भी हुई थी उनको। अगला प्रश्न है हमारा, जनगणना 2011 के अनुसार सबसे ज़्यादा साक्षरता किस राज्य की है? पहला ऑप्शन है लक्षद्वीप, दूसरा ऑप्शन है केरल, तीसरा ऑप्शन है महाराष्ट्र, चौथा ऑप्शन है मिजोरम। इसका सही आंसर है केरल। केरल हमारा भारत का सबसे साक्षर राज्य है दोस्तों। अगला प्रश्न है, किस राज्य में साक्षरता सबसे कम है? पहला ऑप्शन है राजस्थान, दूसरा ऑप्शन है उड़ीसा, तीसरा ऑप्शन है बिहार, चौथा ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश। इसका सही आंसर है तीसरा, बिहार में सबसे कम साक्षरता है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न नदियों में से किस एक का जल ग्रहण क्षेत्र अधिकतम है? पहला ऑप्शन है कावेरी, दूसरा ऑप्शन है महानदी, तीसरा ऑप्शन है नर्मदा, चौथा ऑप्शन है कृष्णा। तो दोस्तों कृष्णा नदी का जल ग्रहण क्षेत्र अधिक है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? पहला दिया हुआ है नदियां एक साइड में, दूसरी साइड में हमें दी हुई है संगम का नाम। हम देखते हैं कि पहला है धौली गंगा अलकनंदा, दूसरा है विष्णु, दूसरा है पिंडार अलकनंदा, तीसरा है मंदाकिनी अलकनंदा, चौथा है रामगंगा अलकनंदा। धौली गंगा और अलकनंदा का संगम है वो विष्णु प्रयाग है। दूसरा है पिंडर और अलकनंदा का संगम है वो कर्ण प्रयाग है। तीसरा है मंदाकिनी और अलकनंदा का संगम है वो रुद्रप्रयाग में होता है। और चौथा है रामगंगा और अलकनंदा का देवप्रयाग। तो दोस्तों इसमें सुमेलित नहीं है, वो ऑप्शन चार है वो सुमेलित नहीं है, ये गलत है। इनका संगम देवप्रयाग में नहीं होता है। अगला प्रश्न है हमारा, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? पहला ऑप्शन है 24 अक्टूबर 1945 को, दूसरा ऑप्शन है 24 अक्टूबर 1944 को, तीसरा ऑप्शन है 24 अक्टूबर 1943 को, चौथा ऑप्शन है 24 अक्टूबर 1942 को। इसका सही आंसर है 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? पहला ऑप्शन है बान की मून, दूसरा ऑप्शन है बुतरस घाली, तीसरा ऑप्शन है हैमरशोल्ड, चौथा ऑप्शन है एंटोनियो गुटेरेस। इसका सही आंसर है ऑप्शन चार, एंटोनियो गुटेरेस है वो अभी महासचिव है। अगला प्रश्न है हमारा, भक्ति आंदोलन के प्रतिपादक माने जाते हैं। पहला ऑप्शन है रामानुज, दूसरा ऑप्शन है रामानंद, तीसरा ऑप्शन है शंकराचार्य, चौथा ऑप्शन है माधवाचार्य। इसका सही आंसर है ऑप्शन तीन, शंकराचार्य वो भक्ति आंदोलन के प्रतिपादक माने जाते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, पश्चिमोत्तर भारत में इंडो यूनानी सत्ता की स्थापना की थी। पहला ऑप्शन है डेमेट्रियस द्वितीय ने, दूसरा ऑप्शन है यूथीडेयर्स ने, चौथा तीसरा ऑप्शन है डियोडोटस प्रथम ने, चौथा ऑप्शन है एंटीओकस ने। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, डेमेट्रियस द्वितीय ने की थी। अगला प्रश्न है, यद्यपि यूनानी मल से हैं किंतु ज्योतिष के मूल निर्माता होने के कारण वंदनीय है, ये उल्लेख किया गया है। पहला है पतंजलि ने, दूसरा है वराहमिहिर ने, तीसरा है बाणभट्ट ने, चौथा है क्षेमेंद्र ने। इसका सही आंसर है वो है, इसका सही आंसर है ऑप्शन दो, वराहमिहिर ने किया था। ऑप्शन दो हमारा सही आंसर है। अगला प्रश्न है हमारा, आर्य शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है। पहला ऑप्शन है अवेस्ता में, दूसरा ऑप्शन है दिव्य प्रबंधन में, तीसरा ऑप्शन है ऋग्वेद में, चौथा ऑप्शन है बाइबिल में। इसका सही आंसर है आर्य शब्द है वो ऋग्वेद में मिलता है। अगला प्रश्न है सबसे प्राचीन वेद है। पहला ऑप्शन है ऋग्वेद, दूसरा ऑप्शन है सामवेद, तीसरा ऑप्शन है यजुर्वेद, चौथा ऑप्शन है अथर्ववेद। इसका सही आंसर है ऑप्शन एक ऋग्वेद में मिलता है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से कौन सा घटक भारत निर्माण कार्यक्रम का अंग नहीं है? पहला है गांव में आवास, दूसरा है गांव में टेलीफोन, तीसरा है गांव में सड़कें, चौथा ऑप्शन है ग्रामोद्योग। इसका सही आंसर है ऑप्शन चार, ग्रामोद्योग है वो भारत निर्माण का अंग नहीं है, ऑप्शन चार। अगला प्रश्न है भारत निर्माण कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई थी? पहला ऑप्शन है 16 दिसंबर 2005 को, दूसरा ऑप्शन है 16 जनवरी 2006 को, तीसरा ऑप्शन है 16 फरवरी 2007 को, चौथा ऑप्शन है 16 जनवरी 2005 को। इसका सही आंसर है 16 दिसंबर 2005 को भारत निर्माण कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। अगला प्रश्न है हमारा, क्षेत्रफल के आधार पर विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? इसका सही वो पहला ऑप्शन है पांचवा, दूसरा ऑप्शन है छठा, तीसरा ऑप्शन है सातवां, चौथा ऑप्शन है आठवां। तो भारत का क्षेत्रफल के आधार पर सातवां स्थान है, ऑप्शन तीन हमारा सही आंसर है। अगला प्रश्न है क्षेत्रफल के आधार पर निम्न राज्यों को घटते अनुक्रम से विचार करके नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चुनना है। पहला इसमें दे रखा है असम, झारखंड, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन दो, ऑप्शन दो हमारा सही आंसर है इसका। अगला प्रश्न है हमारा, यूरोप का ब्लैक फॉरेस्ट है। पहला ऑप्शन है मोड़दार पर्वत, दूसरा ऑप्शन है ब्रंतोत्तर पर्वत, तीसरा ऑप्शन है ज्वालामुखी पर्वत, चौथा ऑप्शन है अवशिष्ट पर्वत। इसका सही आंसर है ऑप्शन दो ब्रंसोत्त पर्वत। अगला प्रश्न है दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा है। पहला ऑप्शन है मिसिसिपी डेल्टा, दूसरा ऑप्शन है अमेजन डेल्टा, तीसरा ऑप्शन है होंगो डेल्टा, चौथा ऑप्शन है गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा। इसका सही आंसर है ऑप्शन चार गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है जिसका नाम है सुंदरवन डेल्टा, पश्चिम बंगाल में है दोस्तों। अगला हमारा प्रश्न है तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक थे। पहला ऑप्शन है रविंद्रनाथ टैगोर, दूसरा ऑप्शन है देवेंद्रनाथ टैगोर, तीसरा ऑप्शन है केशवचंद्र सेन, चौथा ऑप्शन है एनी बेसेंट। इसका सही आंसर है ऑप्शन दो, देवेंद्रनाथ टैगोर। दोस्तों आपको कंफ्यूज नहीं होता है, यहाँ पे देवेंद्र है और यहाँ पे रविंद्र है। अगला प्रश्न है हमारा, सती प्रथा पर प्रतिबंध लग, लगवाने में महत्वपूर्ण योगदान था। पहला ऑप्शन है राजा राममोहन राय का, दूसरा ऑप्शन है दयानंद सरस्वती का, तीसरा ऑप्शन है स्वामी विवेकानंद का, चौथा ऑप्शन है मदन मोहन मालवीय का। इसका सही आंसर है राजा राममोहन राय ने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगवाने का कदम उठाया था। अगला प्रश्न है हमारा, राजपूतों को अग्निकुल क्षत्रिय किसमें कहा गया है? पहला ऑप्शन है पृथ्वीराज रासो में, दूसरा ऑप्शन है विक्रमादेव चरित में, तीसरा ऑप्शन है राजतरंगिणी में, चौथा ऑप्शन है दस कुमार चरित में। इसका सही आंसर है पृथ्वीराज रासो में राजपूतों को कहा गया है। अगला प्रश्न है हमारा, चंद बरदाई ने राजपूतों के वंश के बारे में निम्न में से कौन सा सिद्धांत प्रतिपादित किया था? पहला ऑप्शन है मिश्रित वंश सिद्धांत, दूसरा ऑप्शन है विदेशी वंश सिद्धांत, तीसरा है चांद्र या सौर वंश सिद्धांत, चौथा है अग्निकुल वंश सिद्धांत। इसका सही आंसर है ऑप्शन चार, अग्निकुल वंश सिद्धांत। अगला प्रश्न है हमारा, बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में कितने महाजनपदों का उल्लेख मिलता है? पहला ऑप्शन है बारह, दूसरा ऑप्शन है पंद्रह, तीसरा ऑप्शन है सोलह, चौथा ऑप्शन है अठारह। इसका सही आंसर है ऑप्शन सोलह। अगला प्रश्न है, चंपा नगर किस महाजनपद की राजधानी थी? पहला ऑप्शन है अंग, दूसरा ऑप्शन है मगध, तीसरा ऑप्शन है काशी और चौथा ऑप्शन है कौशल। इसका सही आंसर है ऑप्शन एक। आज के प्रश्न हमारे समाप्त होते हैं। अगले नेक्स्ट जनरल नॉलेज के क्वेश्चन में और क्वेश्चनों की चर्चा करेंगे। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और दोस्तों, इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वहां से जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं और आपको बीआरओ से संबंधित जो मटेरियल है वो प्रोवाइड किया जा रहा है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।